हेलो दोस्तों, मैं हूं दीपक राजपाल। Tutorials Class में आपका स्वागत है और आज के सेशन में हम कंटिन्यू करेंगे Theme Integration यानी कि थीम डेवलपमेंट को। लास्ट सेशन में हमने देखा कि हमारा जो HTML template था उसके Homepage के डिज़ाइन को हमने मूव किया वर्डप्रेस के Homepage में और उसमें नेविगेशन मेन्यू को हमने dynamic कर दिया था। सो, आज हम कंटिन्यू करेंगे कि कैसे Homepage के बाकी एलिमेंट्स को भी हम dynamic कर सकते हैं और उसी के साथ हम एक Internal Page को एटलीस्ट dynamic करेंगे आज के सेशन में। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। सो, ये है हमारा वर्डप्रेस का Homepage जिसमें हम देख सकते हैं कि ये जो नेविगेशन मेन्यू आ रहा है ये मैनेजेबल है यहाँ पर वर्डप्रेस के मेन्यू से। इसके अलावा जो बाकी कंपोनेंट्स हम देख रहे हैं यहाँ पे फॉर एन एग्जांपल लोगो या फिर Homepage में ये जो कंटेंट बॉक्सेस हैं या फिर फुटर में विजेट एरिया है, ये अभी कम्प्लीटली पेंडिंग है। सो, अगर आपने Theme Integration का फर्स्ट सेशन नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो, इस सेशन में हम स्टार्ट करेंगे इस लोगो से। तो अभी अगर हम देखें तो header.php में हम देख सकते हैं कि ये जो लोगो है ये हमारा अभी भी स्टेटिक है। इसकी जो इमेज है वो हमारे वर्डप्रेस फोल्डर के एसेट से, इमेजेस से पिक होके आ रही है। सो, अगर देखें तो एक तरह से ये अभी भी स्टेटिक इमेज ही है, तो इसको dynamic कैसे किया जा सकता है हम इसको चेक करेंगे। तो अगर हम देखें तो यहाँ पर वर्डप्रेस की डिफ़ॉल्ट थीम्स और अंडरस्कोर से जो थीम हम जनरेट करते हैं उस थीम में यहाँ पर कस्टमाइज़ में ऑलरेडी एक ऑप्शन होता है जिसमें हम लोगों को मैनेज कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो कस्टमाइज़ में साइट आइडेंटिटी के अंडर आप देख सकते हैं सेलेक्ट लोगो का ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल है। अब यहाँ से अगर हम लोगो अपलोड करते हैं तो वो यहाँ पर कैसे डिस्प्ले किया जा सकता है, इसके लिए हम देखेंगे header.php का कोड। तो header.php में जब हमने लास्ट सेशन में यहाँ पर ये हेडर का कोड HTML template से मूव किया था यहाँ पर, तो हमने इस header.php में जो ऑलरेडी कुछ कोड था उसको यहाँ पर नीचे रख लिया था। सो, इस कोड में से हमने लास्ट टाइम नेविगेशन मेन्यू को उठाकर यहाँ पर dynamic कर दिया था। और अब की बार हम क्या करेंगे कि यहाँ पे हम देखेंगे क्या लोगो से रिलेटेड कोई फंक्शन हमें दिख रहा है। तो आपको यहाँ पर दिखेगा दी कस्टम लोगो के नाम से यहाँ पे फंक्शन अवेलेबल है। सो, हम यहाँ से कस्टम लोगो फंक्शन को कॉपी करेंगे और यहाँ पे जहाँ पे हमारी इमेज आ रही है लोगो इमेज, इसमें एंकर टैग की जगह पर हम रख देंगे कस्टम लोगो फंक्शन को। क्योंकि ये PHP का फंक्शन है तो PHP ब्रैकेट को ओपन एंड क्लोज किया जाएगा। और एक चीज़ जो ध्यान रखने वाली है वो ये कि इसके ऊपर जो हमें लोगो की क्लास और डिव दिख रही है, कोशिश ये होनी चाहिए कि इसको हम ना हटाएं, क्योंकि यहाँ से कुछ ना कुछ लोगों से रिलेटेड स्टाइल आ रहा होगा, तो इसको हम एज इट इज़ रखेंगे।
अब इसके बाद यहाँ पे देखें तो नीचे का जो कोड है वो ज़्यादातर हमारे यूज़ का नहीं रहेगा, तो हम डिफ़ॉल्ट थीम के हेडर का ये जो कोड है इसको हम हटा देंगे। सो, हमारा हेडर जो है वो ऑलमोस्ट dynamic हो चुका है। यहाँ से लोगो मैनेज हो रहा है और यहाँ से नेविगेशन मेन्यू मैनेज हो रहा है। सो, हेडर में हमारे पास ज़्यादा कोड नहीं है, हालांकि ये जो कोड है यहाँ पर HTML का वो ज़्यादातर डिपेंड करता है कि आपके HTML template में कितना HTML and CSS का कोड है, उसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर प्लेस करते हो। तो फिलहाल के लिए हमारे पास ज़्यादा, अ, HTML का कोड नहीं है यहाँ पे हेडर में, तो हेडर का काम हमारा फिनिश होता है। सो, अब हम ट्राई करके देखेंगे कि किस तरह से ये कस्टम लोगो वर्क कर रहा होगा। सो, हम यहाँ पर HTML template से इस इमेज को सेव करेंगे और इस इमेज को हम यहाँ पे अपलोड करेंगे। यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद ये क्रॉपिंग के लिए पूछेगा तो हम इसको स्किप करेंगे और यहाँ पर हम पब्लिश करेंगे। और यहाँ पर जब फ्रंट एंड पे हम रिफ़्रेश करके देखेंगे तो हमें लोगो एज इट इज़ दिख रहा है, बट अब की बार ये जो लोगो है ये हमारे डैशबोर्ड के इस कस्टमाइज़र की सेटिंग से आ रहा है, जबकि इससे पहले जो लोगो है वो आ रहा था HTML से। सो विच मीन्स कि हमारा जो लोगो पार्ट है ये भी dynamic हो चुका है। लोगो के बाद हम जाएंगे यहाँ पर जो main content हमें दिख रहा है Homepage पे। For an example the men's Winchester promise के नाम से जो आपको Title दिख रहा है और यहाँ पर जो आपको Content दिख रहा है। और नीचे के चार बॉक्सेस के बारे में अगर हम प्लान करें, अगर हम सोचें तो इन चारों को एक अलग पेज बना सकते हैं हम। For an example our lawyers का एक पेज बनाकर उसका Content का स्टार्टिंग पार्ट हम यहाँ पे डिस्प्ले कर सकते हैं। इन दिस सेम वे हम एक और पेज बना सकते हैं get to know us more के Title से और उसका थोड़ा सा Content हम यहाँ पे डिस्प्ले कर सकते हैं। जैसे ही रीड मोड बटन पे क्लिक करेंगे तो ये पेज की डिटेल ओपन हो जाएगी, ये जो डिटेल पेज है वो ओपन हो जाएगा। सो, अभी के लिए हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पर इस Content से। तो अगर हम देखें यहाँ पे तो जो हमारा HTML का Template है उसमें Content थोड़ा सा डिफरेंट है और जो HTML template हमने डाउनलोड किया है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। यहाँ पर लुक एंड फील भी उसकी थोड़ी सी डिफरेंट है और इसका Title एंड डिस्क्रिप्शन में भी थोड़ा सा यहाँ पे चेंज नज़र आ रहा है हमें। बट हमें फ़िलहाल ये देखना है इसको dynamic करके, जो कि हम करके देखेंगे यहाँ पे। फॉर एन एग्जांपल हम जाएंगे पेजेस में। पेजेस में जैसे कि Homepage के लिए ऑलरेडी यहाँ पे हमने एक पेज बनाया था जिसका नाम हमने रखा था वेलकम टू tutorials class. तो ये जो हमारा Homepage है वर्डप्रेस का, इसका जो बेस है वो Homepage Template है जो कि हम ऑलरेडी जिस पे वर्क कर रहे हैं यहाँ पर home page hyphen template dot P H P के नाम से। तो यहाँ पे अगर हम देखें उस Content को तो हमें यहाँ पर सर्च करना है इस Title के बारे में।
तो इसको जब हम सर्च करेंगे तो हम देख सकते हैं कि ये Title हमारा यहाँ पर विजिबल है और Content यहाँ पर विजिबल है। तो अगर हम सोचें कि इसको वर्डप्रेस से कैसे मैनेज किया जा सकता है, तो जो भी Homepage पे आपका main content रहेगा, which means कि आपका एक मेन Title और कुछ मेन पैराग्राफ या Content, तो उसको हम मैनेज कर सकते हैं वर्डप्रेस के पेज के यहाँ पर जो Title हमारे पास अवेलेबल होता है और यहाँ पर जो हमारे पास Content अवेलेबल होता है। तो यहाँ पर जो भी एक्स्ट्रा Content है फ़िलहाल के लिए हम उसको रिमूव करते हैं। अब अगर हम देखें तो इस Title को हम मैनेज कर सकते हैं यहाँ पर इस Title से, और इस Content को हम मैनेज कर सकते हैं जो यहाँ पर कंप्लीट एडिटर एरिया हमारे पास अवेलेबल है उससे। इसको हम अपडेट करेंगे। अब यहाँ पर वर्डप्रेस के पेज में तो हमने Title और डिस्क्रिप्शन या Title एंड Content ऐड कर दिया है, लेकिन यहाँ पर दिखाने के लिए हमें वर्डप्रेस के कुछ फंक्शंस को पिक करना होगा। तो हम यहाँ पर जाएंगे Homepage template dot P H P में। तो अब हम बात करेंगे वर्डप्रेस लूप्स के बारे में। तो अगर यहाँ पे हम देखें तो वर्डप्रेस लूप्स से हम सर्च करेंगे। वर्डप्रेस लूप्स जो हैं वो वर्डप्रेस की फाइल्स का एक इम्पोर्टेंट कोड, इम्पोर्टेंट पार्ट होता है, जो कि क्या करते हैं कि वर्डप्रेस के पेजेस एंड पोस्ट में जितना भी Content होता है उनको लूप करके आपको उनके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको डिस्प्ले करते हैं। तो यहाँ पर हम लूप्स की डॉक्यूमेंटेशन ओपन करेंगे। ज़्यादातर Template फाइल्स में आपको इस तरह के लूप्स दिख जाएंगे। इसमें जो आपका यहाँ तक का पार्ट है which means कि if and while loop, ये जो है ये क्वेरी करता है वर्डप्रेस के डेटाबेस से और कंप्लीट पोस्ट की इन्फॉर्मेशन आपके पास लेकर आता है और यहाँ पर लूप जो है एंड हो जाता है। इसके बीच में वाइल एंड एंड वाइल के बीच में यहाँ पर हम डिस्प्ले कर सकते हैं पोस्ट Content को। तो हमारे पास काफ़ी सारे बिल्ट इन वर्डप्रेस के फंक्शंस होते हैं जिनको हम यूज़ करके वर्डप्रेस पोस्ट का Title, Content, Links, इस तरह की इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले कर सकते हैं। अगर इस डॉक्यूमेंटेशन में हम थोड़ा सा नीचे जाएं तो आपको काफ़ी सारे बिल्ट इन फंक्शंस यहाँ पर मिल जाएंगे। तो इनमें से कुछ फंक्शंस को हम यूज़ करेंगे। फॉर एन एग्जांपल आप देख सकते हैं यहाँ पर दी अंडरस्कोर Content के नाम से फंक्शन है जिसके थ्रू हम यहाँ पर Content डिस्प्ले कर सकते हैं, और दूसरा यहाँ पर दी अंडरस्कोर Title के नाम से फंक्शन है जिससे हम किसी पोस्ट या पेज का Title डिस्प्ले करवा सकते हैं। तो हम वापस से जाते हैं हमारे Template में। अब इस Template की बात करें तो यहाँ पर फ़िलहाल हमें कोई लूप नहीं दिख रहा है। जो वर्डप्रेस की Template फाइल्स होती हैं या फिर डिफ़ॉल्ट फाइल्स होती हैं, अगर आप उनमें कोई लूप नहीं लगाते हो तो डिपेंडिंग ऑन कि किस तरह का पेज वो है उस Template के अकॉर्डिंग जो है Content पिक होकर आता है। अगर आप यहाँ पर कोई लूप यूज़ नहीं करते हो तो बाय डिफ़ॉल्ट वर्डप्रेस का लूप यहाँ पर वर्क करता है और उस पेज का Content आपके पास लेकर आता है। तो यहाँ पर हम बिना लूप के Title एंड डिस्क्रिप्शन डिस्प्ले करवा सकते हैं। कैसे करवाएंगे हम यहाँ पर देखते हैं। तो सबसे पहले हम पिक करेंगे दी अंडरस्कोर Title फंक्शन।
और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि एच वन टैग के अंदर ये Title यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है और क्योंकि हम पीएचपी का फंक्शन यूज़ करने वाले हैं तो यहाँ पर हम पीएचपी ब्रैकेट के अंदर इस फंक्शन को रखेंगे। Title के बाद यहाँ पर हमें दिख रहा है पैराग्राफ टैग के अंदर डिस्क्रिप्शन है और डिस्क्रिप्शन को कॉल करवाने के लिए यहाँ पर Homepage के डिस्क्रिप्शन या Content को कॉल करवाने के लिए हमारे पास बिल्ट इन फंक्शंस अवेलेबल है the underscore content. Once again हम इस फंक्शन को पीएचपी ब्रैकेट के अंदर रखेंगे और इसको सेव करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि अब अगर हम वर्डप्रेस पेज को रिफ़्रेश करेंगे तो क्या हमारा Content वर्डप्रेस से आ रहा है। तो हमें Content में कुछ चेंज दिखा नहीं, which means कि अब यहाँ पर तो HTML template में वो Content अवेलेबल है नहीं है, तो which means कि ये वर्डप्रेस डैशबोर्ड से ही आ रहा होगा। तो इसको टेस्ट करने के लिए यहाँ पर हम लिख सकते हैं welcome to tutorials class. Let's see कि जब हम ये वर्डप्रेस रिफ़्रेश करेंगे तो हमारे पास ये Title वहाँ से वर्डप्रेस के पेज से आएगा। यानी कि हमारे इस पेज का जो ये एरिया है, मेन सेक्शन एरिया या main content एरिया इसको हम कह सकते हैं, इसका Content भी यहाँ से अब मैनेज हो रहा है। और अच्छी बात यह है कि वर्डप्रेस गुटनबर्ग एडिटर जो कि वर्डप्रेस 5 में शिप किया गया था, उसमें काफ़ी सारे कंपोनेंट्स आप वर्डप्रेस के एडिटर में यूज़ कर सकते हो। फॉर एन एग्जांपल आप पैराग्राफ, Links, कॉलम्स, इस तरह के काफ़ी सारे कंपोनेंट्स आप ऐड कर सकते हो। और वर्डप्रेस 5.5 में कुछ पैटर्न्स को शिप किया गया है। अगर हम यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में टॉप कॉर्नर में प्लस आइकन पर क्लिक करें तो हम यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी सारे बने बनाए पैटर्न्स हमारे पास अवेलेबल हैं। वर्डप्रेस 5.5 में कुछ इंटरेस्टिंग फीचर्स जो हैं वो ऐड की गई हैं, उनमें से एक फीचर ये पैटर्न्स है। तो वर्डप्रेस 5.5 की लेटेस्ट फीचर को जानने के लिए आप डिस्क्रिप्शन से वीडियो का लिंक देख सकते हैं। तो हम वापस से जाते हैं यहाँ पर पैटर्न्स में। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो हम कुछ पैटर्न्स को चूज़ कर सकते हैं। फॉर एन एग्जांपल मैंने इस पैटर्न को चूज़ किया तो इसका Content अभी यहाँ पर विजिबल हो गया है। इसके बाद अगर वंस अगेन मैं जाऊँ यहाँ पर नेक्स्ट एंड वंस अगेन अगर हम कोई पैटर्न चूज़ करें यहाँ पर, फॉर एन एग्जांपल मैं इस पैटर्न को चूज़ करता हूँ और इस पेज को अगर मैं अपडेट करता हूँ तो अब आप देख सकते हैं कि ये जितना भी Content वर्डप्रेस के इस पेज में आप ऐड कर रहे हैं ये सारा Content आप यहाँ पर फ्रंट एंड में Homepage पे देख सकते हैं। तो अगर आप देखें तो वैसा कम्प्लीटली Content यहाँ पर आपके पास विजिबल है। सो, अगर आप देखें तो ये जो चार बॉक्सेस हैं इनको भी अगर आप चाहें तो गुटनबर्ग से मैनेज कर सकते हैं। आप एक फोर कॉलम डिज़ाइन को पिक कर सकते हैं और वहाँ पर इस तरह का Content जो है वो वहाँ पे डाल सकते हैं। अगर आप इन चारों बॉक्सेस के लिए एक अलग पेज बनाना चाहते हैं और वहाँ से इनका Content डिस्प्ले करवाना चाहते हैं तो वह कैसे कर सकते हैं। तो हम वापस से जाते हैं यहाँ पर वर्डप्रेस Homepage में और Homepage में यहाँ तक का सेक्शन हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम जाएंगे यहाँ पर वाई चूजर्स ब्लॉक्स में। तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्रिएट करेंगे अवर लॉयर्स के नाम से एक पेज। तो हम यहाँ पर वर्डप्रेस के पेजेस सेक्शन में जाएंगे और ऐड न्यू में क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम अवर लॉयर्स के नाम से एक पेज ऐड करेंगे। इस पेज के अंदर let us suppose कि जो हमारा Content होगा वो कुछ इस तरह का होगा। Content जो है वो थोड़ा ज़्यादा हम रख सकते हैं फ़िलहाल के लिए। इस पेज को हम पब्लिश करेंगे।
सो, यहाँ पे वर्डप्रेस में हमने एक पेज ऐड कर दिया है। अब हमारी रिक्वायरमेंट ये है कि इस पेज का Title एंड कुछ स्टार्टिंग का Content हमें पिक करके लेके आना है इन बॉक्सेस में। तो वर्डप्रेस पेजेस या पोस्ट के Content को फैच करने के लिए काफ़ी अलग अलग मेथड्स हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं। अभी जो मेथड या जो फंक्शन हम यूज़ करेंगे उसका नाम है वर्डप्रेस गेट पोस्ट। सो यहाँ पे अगर हम देखें तो दो फंक्शंस हमारे सामने हैं, get underscore post and get underscore post. Get underscore post with S जो है ये आपकी रिसेंट पोस्ट दिखाने के लिए एक अच्छा फंक्शन है और गेट अंडरस्कोर पोस्ट जो है ये आपकी किसी एक पोस्ट या पेज का Content दिखाने के लिए हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो हम गेट अंडरस्कोर पोस्ट पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे अगर हम इस फंक्शन की डॉक्यूमेंटेशन को चेक करें तो यहाँ पर हम पोस्ट या पेज की आईडी पास कर सकते हैं और उसका पूरा Content आपको मिल जाएगा। सो हम डायरेक्ट जाएंगे यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन में नीचे, जहाँ पर कि कुछ इजी एग्जांपल्स यहाँ पे विजिबल होंगे। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो हमारे पास ये कोड अवेलेबल है जिसमें कि गेट अंडरस्कोर पोस्ट में सेवन आईडी पास की गई है। सो इसी तरह से हम इस कोड को कॉपी करेंगे और हम अपने पेज की आईडी पास करके उसका Title एंड Content फैच कर सकते हैं। इसके ऊपर जो एग्जांपल है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पोस्ट अंडरस्कोर Content से हमें Content पार्ट मिल जाएगा, पोस्ट अंडरस्कोर Title से हमें Title पार्ट मिल जाएगा। ये सारे फंक्शंस जो हैं ये वर्डप्रेस लूप्स के फंक्शन हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दी लूप के अंदर भी कुछ इसी तरह के फंक्शंस आपको मिल जाएंगे। तो हम वापस से जाएंगे हमारे Template में। तो सबसे पहले बॉक्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम देख सकते हैं अवर लॉयर्स के नाम से ये हमारे पास बी टैग के अंदर Title अवेलेबल है और उसके बाद उसका Content अवेलेबल है। तो अगर हमें फर्स्ट पेज का Content पिक करना है तो यहाँ पर हम पीएचपी स्टार्ट करेंगे और उसके बाद वर्डप्रेस का get underscore post function use करेंगे और हमें देखना है कि हमारे पेज की आईडी क्या है जिसको हम यहाँ पे पास कर पाएँ। तो हम उस पेज में जाएंगे, डैशबोर्ड में चेक कर सकते हैं, यहाँ पर यूआरएल में आपको उस पेज या पोस्ट की आईडी मिल जाएगी। तो 36 आईडी हमें पास करनी है इस फंक्शन में। पोस्ट Title के अलावा आप Content भी पिक कर सकते हैं। सो Content के लिए यहाँ पर आपको सिर्फ एक छोटा सा चेंज करना है पोस्ट अंडरस्कोर Content के नाम से और Content वेरिएबल में उस Content को असाइन करवा देना है। और इसके अलावा अगर हम देखें तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि रीड मोर का एक लिंक भी अवेलेबल है। सो रीड मोर के लिंक पे हम चाहेंगे कि जो ये पेज है जिसकी आईडी 36 है, जो इसके डिटेल पे लेके जाएगा, उस लिंक को हम यहाँ पे दिखा पाएँ। तो हमारे पास एक इजी फंक्शन होता है गेट अंडरस्कोर परमा लिंक के नाम से। तो यहाँ पे हम सर्च करेंगे गेट अंडरस्कोर परमा लिंक, जिसके अंदर हम आईडी पास कर सकते हैं और उस पोस्ट या पेज का जो लिंक है वो आपको मिल जाएगा। तो once again get underscore permalink में हम डायरेक्टली जाएंगे नीचे एग्जाम्पल्स की तरफ, जहाँ पर हम एक ईजी एग्जाम्पल को पिक करेंगे।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरह से PHP function में आईडी हम पास कर सकते हैं। यहाँ पर हम एक नया वेरिएबल लेंगे जिसका नेम हम लिंक डाल सकते हैं और यहाँ पे PHP bracket start करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी PHP जो है यहाँ पर वर्क कर रही है। तो PHP theme integration में एक चीज़ जो आपको काफ़ी ध्यान रखनी होती है, आप PHP और HTML का जो कॉम्बिनेशन करते हैं वो बहुत ही ध्यान से करते हैं सो that कि PHP का कोड PHP में रहे और HTML का कोड HTML में। सो, यहाँ पर हमने get underscore permalink function use किया है और उसके अंदर हम ID पास करेंगे वंस अगेन 36। सो हमारे पास ये तीनों इन्फॉर्मेशन आ चुकी हैं। सो Title की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अवर लॉयर्स की जगह पर हम Title को इको करवाएंगे क्योंकि PHP variable में है, तो PHP की इको स्टेटमेंट को हम यूज़ करेंगे। और उसके बाद अगर हम बात करें इस डिस्क्रिप्शन की, तो यहाँ पर Content के अंदर हमारी इस पेज का डिस्क्रिप्शन हम डिस्प्ले करवा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर अभी ये जो हार्ड कोडेड index.html पे ये जा रहा है, तो हमें यहाँ पर लिंक मिल रहा है, तो इस लिंक को हम यहाँ पे इको करवा सकते हैं। तो अगेन PHP bracket के अंदर हम इस वेरिएबल के Content को इको करवाएंगे। सो, हमने तीनों के तीनों एलिमेंट्स को dynamic कर दिया है। सो, हम अब देखना चाहेंगे अगर फ्रंट एंड से इसको रिफ़्रेश करेंगे तो हम देख सकते हैं कि हमारा Title अब वर्डप्रेस से आ रहा है और Content जितना हमने वहाँ पर ऐड किया था उतना Content यहाँ पे आ रहा है। इस Content को अगर आप कम करना चाहें तो आप वर्डप्रेस और PHP के डिफरेंट फंक्शंस यूज़ कर सकते हैं जो कि Content को शॉर्ट कर देंगे, बट फ़िलहाल के लिए हम इस Content को सिर्फ इतना ही रखते हैं। और अगर हम चेक करें यहाँ पर रीड मोड लिंक को, तो आप नीचे लेफ्ट बॉटम कॉर्नर पे देख सकते हैं कि इसका जो लिंक बन रहा है वो बन रहा है wp theme slash our hyphen lawyers, जो कि इस पेज का लिंक है। आप यहाँ से मैच कर सकते हैं परमा लिंक को, this one. सो यानी कि हमारा जो फर्स्ट बॉक्स है वो dynamic हो चुका है। सो, इसी तरह से अगर आप चाहें तो बाकी तीन बॉक्सेस को भी dynamic कर सकते हैं। और अगर हम बात करें तो इस इमेज को कैसे dynamic करेंगे, सो, इस इमेज को dynamic करने के लिए हम Featured Image का यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता होगा वर्डप्रेस के हर पेज में हमारे पास यहाँ पर Featured Image के नाम से फीचर अवेलेबल है। सो, यहाँ पे हम इस इमेज को सेव करेंगे और यहाँ पर हम एज ए Featured Image इस इमेज को सेट करेंगे और इसको अपडेट कर सकते हैं। अब हमारे पास वर्डप्रेस में फंक्शंस अवेलेबल है जिससे कि हम एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं Featured Image का यूआरएल।
सो, यहाँ पे फंक्शन का नाम है get underscore the underscore post underscore thumbnail underscore U R L. So इस डॉक्यूमेंटेशन में अगर हम चेक करें तो यहाँ पर पोस्ट आईडी हम मेंशन कर सकते हैं जिस पोस्ट आईडी की Featured Image आपको पिक करनी है। सो सिंपली हम नीचे किसी भी एग्जांपल में जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि गेट Featured Image से यूआरएल पिक करके असाइन कर दिया गया है। यहाँ पर गेट दी आईडी की जगह हम एक्चुअल में वो हार्ड कोड आईडी डालेंगे फ़िलहाल के लिए, बट बाद में काफ़ी सारे हमारे पास ऑप्शन है जिससे कि इसको भी हम dynamic कर सकते हैं। सो, फ़िलहाल हम यहाँ पर डॉलर इमेज के नाम से एक वेरिएबल बनाएंगे और इस फंक्शन को यूज़ करेंगे और यहाँ पर हम आईडी यानी कि 36 पास करेंगे। यहाँ पे आप इमेज का साइज़ जो है वो मेंशन कर सकते हैं, फ़िलहाल के लिए हम फुल मेंशन कर रहे हैं। और अगर हम देखें तो ये इमेज जो है डिस्प्ले हो रही है यहाँ पर IMG tag के अंदर मीटिंग डॉट जे पी जी के नाम से, which means कि हम यहाँ पर वेरिएबल में जो डेटा कलेक्ट कर रहे हैं उससे पहले ही हमें इमेज की रिक्वायरमेंट है। तो हम क्या करेंगे, इस पूरे PHP के कोड को हम इसको ऊपर मूव कर देंगे सो that कि इमेज को डिस्प्ले करवाने से पहले हमारे पास ये सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल हो। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो इसको थोड़ा सा फॉर्मेट कर लेते हैं। तो अब हमारे पास इमेज वेरिएबल के अंदर हमारे पास तो अब हमारे पास इमेज वेरिएबल के अंदर इमेज पाथ अवेलेबल होना चाहिए। तो हम यहाँ पर इमेज के सोर्स को मॉडिफाई करेंगे, पहले वाले सोर्स को हटाकर इको करेंगे डॉलर इमेज को। और यहाँ पे अगर हम देखें इस पेज को, Homepage को रिफ़्रेश करके, तो यहाँ पर इमेज अवेलेबल है। हम इसको वेरीफाई करेंगे कि ये इमेज हमारे डैशबोर्ड से आ रही है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो भी इमेज हम अपलोड करते हैं डैशबोर्ड में, वहाँ वो अपलोड्स फोल्डर के अंदर जाती है। तो यानी कि हमारी जो ये इमेज है ये भी dynamic हो चुकी है। तो यहाँ पर आप कोई भी Featured Image चेंज करेंगे, Title या Content चेंज करेंगे, तो वो सारा content and title along with featured image यहाँ पर चेंज हो जाएगा। तो इसी तरह से आप बाकी तीन बॉक्सेस के लिए भी अलग-अलग पेजेस बना सकते हैं और उनकी आईडी पास करके उनका Content फैच कर सकते हैं। यहाँ पर हार्ड कोड आईडी यूज़ करने का एक बड़ा डिसएडवांटेज है कि जब हम इस थीम को माइग्रेट करेंगे किसी सर्वर पे और हम इसके Content को माइग्रेट करेंगे using WordPress import and export, तो वहाँ पर चांसेस है कभी-कभी Content की आईडी जो है वो चेंज हो सकती है, इसलिए आपका Content जो है वो यहाँ पर चेंज हो सकता है। सो इसके बेटर अल्टरनेटिव की अगर हम बात करें तो हम अलग-अलग थीम ऑप्शंस फ्रेमवर्क का यूज़ करके एडमिन में कोई सेटिंग बना सकते हैं जहां पर हम इस तरह की सेटिंग दे सकते हैं कि फर्स्ट बॉक्स के लिए आपको कौन सा पेज पिक करना है, सेकंड बॉक्स के लिए आपको कौन सा पेज पिक करना है। सो थीम फ्रेमवर्क का यूज़ फिलहाल हम नहीं करेंगे। इस थीम डेवलपमेंट में हम देख रहे हैं कि कैसे बिना किसी प्लगइन को यूज़ किए हम थीम को dynamic बना सकते हैं। तो अब हम मूव करेंगे हमारे नेक्स्ट सेक्शन की तरफ। तो हमने अभी तक Homepage में logo, navigation menu, main content और उसके बाद जो कुछ स्पेशल Featured boxes हैं उनके Content को मैनेज करना सीखा है। हम देखें तो यहाँ पर फुटर एरिया हमारा अभी भी पेंडिंग है और हमने लास्ट सेशन में HTML का कोड जो मूव किया था वो header and main PHP file में मूव किया था, टेम्पलेट फाइल में, लेकिन footer डॉट पीएचपी में हमने कोई कोड मूव नहीं किया था, which means कि सबसे पहली हमारी रिक्वायरमेंट ये बनती है कि जो भी यहाँ पर HTML template में फुटर का कोड अवेलेबल है उसको हम मूव करें। तो हम सबसे पहले पिक करेंगे index dot H T M L, जो कि हमारा HTML template है, हमारा design है जिसको हम वर्डप्रेस में माइग्रेट कर रहे हैं। सो, हम इस Content को जब नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो हमें यहाँ पर कुछ हिंट मिल जाता है कि div id is equal to footer. Theme development में ये एक इंपॉर्टेंट वर्क होता है कि जो हमारे पास HTML available है उसको हम छोटे-छोटे पार्ट्स में ब्रेक करना सीखें। तो कौन सा पार्ट किस सेक्शन में जाना चाहिए, फुटर में जाना चाहिए, हेडर में जाना चाहिए, साइड बार में जाना चाहिए या फिर Homepage पर आना चाहिए। तो आप यहाँ पर इंस्पेक्ट एलिमेंट करके चेक कर सकते हैं कि किस पेज की आईडी से या फिर किस डिव से जो है हमारा ये वाला Content स्टार्ट हो रहा है। सो, यहाँ पे HTML को जब हम ध्यान से देखें तो हमें आइडिया लग जाएगा कि ये जो div id is equal to header है, इसमें पूरा का पूरा हेडर पार्ट है जो हम हेड में ऑलरेडी मूव कर चुके हैं। Div id is equal to content में पूरा का पूरा Content पार्ट है जो हम ऑलरेडी टेम्पलेट में मूव कर चुके हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि हर टेम्पलेट में आपको इस तरह की आईडी मिलेगी, कभी-कभी आपको फ्रंट एंड पे जाके चेक करना होगा कि कहाँ से आपका फुटर का Content स्टार्ट हो रहा है। सो, यहाँ से फुटर का Content स्टार्ट हो रहा है तो फुटर के पूरे Content को हम यहाँ से नीचे तक कॉपी करेंगे और इस फुटर Content को हमें कहाँ पर पेस्ट करना है, हमें यहाँ पे जाना है वर्डप्रेस की फुटर डॉट पी एच पी में। तो यहाँ पर फुटर में हम देख सकते हैं कि ऑलरेडी कुछ कोड अवेलेबल है जो कि नीचे कॉपीराइट का मैसेज या कुछ इस तरह की इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले करने के लिए यूज़ हो रहा है। तो अभी के लिए हम फुटर का ये सारा का सारा कोड रिमूव करेंगे। आपको ध्यान से देखना है यहाँ पर कुछ ऐसा हुक या फंक्शन यूज़ ना हो रहा हो जिसकी वजह से आपकी थीम इम्पैक्ट करे। तो ऐसा ही एक फंक्शन यहाँ पे आप देख सकते हो डब्ल्यू पी अंडरस्कोर फुटर के नाम से है। तो इस फंक्शन को हमेशा आपको एज इट इज़ रखना है और इसके ऊपर आपको HTML का वो पूरा स्टैटिक Content पेस्ट कर देना है। तो अब अगर हम फ्रंट एंड पे जाके इस पेज को रीलोड करते हैं, हमारे वर्डप्रेस के पेज को, तो हम देख सकते हैं कि हमारे पास फुटर का सेक्शन यहाँ पे आ चुका है, लेकिन इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा Content हम यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो अगर हम ध्यान से देखें तो ये सारा का सारा Content वर्डप्रेस के साइड बार से आ रहा है और वर्डप्रेस का साइड बार जो है वो क्या करता है, वर्डप्रेस की Widgets को डिस्प्ले करने के लिए यूज़ किया जाता है। ज़्यादातर वेबसाइट में आपने देखा होगा कि राइट या लेफ्ट में कोई ना कोई साइड बार रहता है जिसमें कुछ कॉमन Content हर पेज पे आपको डिस्प्ले होता रहता है। बट फिलहाल Homepage पे हमारे पास साइड बार नहीं है तो हम इस Content को रिमूव करेंगे। तो अगर हम देखें यहाँ पे तो हमारा ये पूरा का पूरा जो Homepage का टेम्पलेट है वो मैनेज हो रहा है home page hyphen template dot P H P के नाम से, और इसमें जब हम स्क्रॉल डाउन करेंगे तो हम यहाँ पे देख सकते हैं गेट अंडरस्कोर साइड बार के नाम से साइड बार को इंक्लूड करवाया गया है। क्योंकि साइड बार की ज़रूरत Homepage के लिए नहीं है तो इस साइड बार के फंक्शन को हम रिमूव कर देंगे। तो हम फिर से यहाँ पे रिफ़्रेश करेंगे तो हम देख सकते हैं कि वो एक्स्ट्रा Content रिमूव हो चुका है। सो, अब हमारे पास ये जो फुटर का Content है ये स्टैटिक है, इसको dynamic कैसे किया जा सकता है? इसको dynamic करने के लिए हम यूज़ करेंगे वर्डप्रेस का एक फंक्शन जिसका नाम है register underscore sidebar. So register underscore sidebar function से हम साइड बार रजिस्टर कर सकते हैं और साइड बार रजिस्टर करने के बाद उस साइड बार में हम different type of widgets use कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो हम चाहें तो एक साइड बार से भी मैनेज कर सकते हैं कि एक साइड बार में ये फर्स्ट विजेट हो जाएगी, सेकंड विजेट हो जाएगी, थर्ड विजेट हो जाएगी। लेकिन उसके लिए आपको कुछ इस तरह की कंडीशन लगानी होगी कि एक कॉलम टाइप का design बन सके। तो यहाँ पर जो बेस्ट अप्रोच है वो ये हो सकती है कि हम यहाँ पे तीन साइड बार क्रिएट कर लें। फर्स्ट साइड बार में हम डायरेक्टली इस डिव के अंदर का Content रिप्लेस कर दें, सेकंड साइड बार में हम यहाँ पर फंक्शन रिप्लेस कर दें और थर्ड में यहाँ पर। तो तीन नए साइड बार क्रिएट करने के लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले हम देखते हैं कि ये साइड बार वर्डप्रेस के एडमिन में होते कहाँ हैं। तो वर्डप्रेस डैशबोर्ड में अगर हम अपीयरेंस के अंदर विजेट सेक्शन में जाते हैं तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ऑलरेडी एक साइड बार अवेलेबल है। इस साइड बार में काफ़ी सारी विजेट ऑलरेडी चल रही हैं, ये वही विजेट हैं जो वहाँ पर एज ए एक्स्ट्रा Content हमें दिख रही थी। तो क्या हम इसी साइड बार को यूज़ कर सकते हैं? सो, अगर हम देखें तो यहाँ पर लो फॉर्म के टेम्पलेट में यहाँ पर इनर पेज में हम देख सकते हैं कि ऑलरेडी यहाँ पे लेफ्ट साइड बार जैसा कुछ है। सो, हम उस साइड बार को इस लेफ्ट साइड बार की जगह यूज़ कर सकते हैं। सो Homepage के लिए बेटर ये रहेगा कि हम तीन नए साइड बार बनाएंगे। तीन नए साइड बार बनाने के लिए आपको यूज़ करना होगा register underscore sidebar function और हम जाएंगे फंक्शन डॉट पी एच पी में जहाँ पर ये सारे फीचर्स को ऐड किया जाता है। सो फंक्शन डॉट पी एच पी में अगर हम सर्च करके देखें तो रजिस्टर अंडरस्कोर साइड बार के नाम से हमें फंक्शन मिल जाएगा। सो आप चाहें तो इसके डॉक्यूमेंटेशन से भी कॉपी कर सकते हैं, अदरवाइज़ अगर आप चाहें तो यहाँ से भी इस कंप्लीट फंक्शन को यूज़ करके यहाँ पर तीन बार पेस्ट कर सकते हैं। सो साइड बार के जो कुछ इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स हैं उसमें सबसे पहला पैरामीटर रहता है साइड बार का नेम। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो डैशबोर्ड के अंदर साइड बार का जो नेम है वो साइड बार ही है। तो फुटर के साइड बार के लिए हम नेमिंग जो है वो चेंज करेंगे। सो, इस फर्स्ट साइड बार को हम एज इट इज़ रखेंगे जो पहले से थीम में अवेलेबल था। सेकंड साइड बार का नाम हम रख देंगे footer sidebar one. Second sidebar का नाम हम रखेंगे footer sidebar two and third sidebar का नाम हम रखेंगे Footer Sidebar 3।
और अगर हम देखें तो इसके बाद पैरामीटर है आईडी, जो कि एक यूनिक साइड बार क्रिएट करने के लिए यूज़ किया जाता है, विच मीन्स कि हर साइड बार की एक यूनिक आईडी होनी चाहिए, सो that कि जब फ्रंट एंड पे हम उस Content को डिस्प्ले करना चाहेंगे तो उस आईडी के थ्रू हम कर सकें। तो यहाँ पर साइड बार वन को हम एज इट इज़ रखेंगे और जो हमने तीन नए साइड बार क्रिएट किए हैं उनकी आईडी को हम चेंज करेंगे। तो यहाँ पर Footer Sidebar 1 फर्स्ट की आईडी रहेगी, Footer Sidebar 2 सेकंड साइड बार की आईडी रहेगी और Footer Sidebar 3 third side bar की आईडी रहेगी। सो, इसके पैरामीटर को अगर हम चेक करें तो यानी कि हर विजेट से पहले सेक्शन टैग ओपन होगा और सेक्शन टैग क्लोज होगा और हर Title से पहले H2 ओपन होगा और H2 क्लोज होगा, यानी कि जो हमारा Title है वो H2 टैग के अंदर आएगा। अब क्यों ना हम चेक कर लें कि वहाँ पर जो HTML का design है क्या वहाँ पर भी H2 यूज़ किया गया है। तो यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें तो H4 का यूज़ किया गया है इस Title को डिस्प्ले करवाने के लिए, विच मीन्स कि अगर हमें एग्जैक्ट design वहाँ पर चाहिए तो हम यहाँ पर इसको H4 करेंगे, सो that कि जितने भी विजिट को, जितने भी Content को हम साइड बार में ऐड करेंगे उनका Title H4 के अंदर आ सके। फर्स्ट साइड बार को हम एज इट इज़ रखेंगे, बाकी सब में हमने चेंजेस कर दिए हैं। सो यहाँ पर जब हम रिफ़्रेश करेंगे तो हम देख सकते हैं कि तीन नए साइड बार यहाँ पर क्रिएट हो चुके हैं। सो इन तीनों साइड बार में हम जो Content डालना चाहे वो डाल सकते हैं। यहाँ पर हम देखें तो बहुत सिंपल Content है, title and then some description. तो यहाँ पर वर्डप्रेस के डिफ़ॉल्ट विजेट में से टेक्स्ट विजेट को हम पिक कर सकते हैं और इस विजेट में हम Content डाल सकते हैं। सो फॉर एन एग्जांपल हम latest news as a title डालेंगे और उसके बाद जो Content यहाँ पे नीचे विजिबल है वो हम यहाँ पर विजुअल या टेक्स्ट में डाल सकते हैं। सो इस Content को हम सेव करेंगे। इसी तरह से हम साइड बार टू में टेक्स्ट विजेट को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे और वहाँ पर Content पेस्ट करेंगे। कुछ भी Content हम ले सकते हैं। फॉर नाउ हम ये Content कॉपी पेस्ट करते हैं और फिर थर्ड साइड बार में हम वंस अगेन एक और टेक्स्ट विजेट को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। सो, अभी के लिए हम ये सिंपल टेक्स्ट विजेट यहाँ पर यूज़ करके देख रहे हैं, बट अगर आप चाहें तो इनमें से कोई भी विजेट वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। जो उसका Title है उसको हम फ़िलहाल के लिए ये रखते हैं, इसको सेव करेंगे। तो तीन विजेट जो हैं वो डायनेमिकली हमने ऐड कर दी हैं वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में। अब हमें देखना है कि किस तरह से इन विजेट को हम यहाँ पे फ्रंट एंड पे डिस्प्ले करवा सकते हैं, क्योंकि अभी तक ये जो विजेट का कोड है अगर हम यहाँ पे देखें footer dot P H P में, फॉर एन एग्जांपल footer dot P H P में, तो ये सारा का सारा कोड आप देख सकते हो कि स्टेटिक है, डायरेक्ट HTML से आ रहा है। सो ये सारा का सारा Content अगर आपको वर्डप्रेस से मैनेज करना है तो आपको यूज़ करना होगा वर्डप्रेस का function dynamic underscore side bar. So ये फंक्शन आप डॉक्यूमेंटेशन से भी पिक कर सकते हो, otherwise already side bar dot P H P में इस फंक्शन का यूज़ होता है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो dynamic अंडरस्कोर साइड बार के नाम से फंक्शन है और उसके अंदर ये साइड बार की आईडी पास की गई है, जो कि इस साइड बार से सारा का सारा Content यानी कि सारी की सारी विजेट ले आएगी और वहाँ पर डिस्प्ले करेगी। तो यहाँ पर हम जाएंगे footer डॉट पी एच पी में। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जो क्लास सेक्शन है उसको आपको एज इट इज़ रखना है, क्योंकि इसके थ्रू ही कुछ ना कुछ यहाँ पर स्टाइल आ रहा होगा जो आपको यहाँ पे थ्री कॉलम design दिख रहा है। यहाँ पे हम सिर्फ सेक्शन के अंदर विजेट का Content कॉल करेंगे जिसमें कि आपको Title एंड डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। सो, अगर हम याद करें तो यहाँ पर फंक्शंस डॉट पी एच पी में जो हमने आईडी क्रिएट की थी उस आईडी को हम कॉपी करेंगे और यहाँ पर footer डॉट पी एच पी में सबसे पहले साइड बार में पास कर देंगे। इसी तरह से बाकी दोनों साइड बार को भी हम कॉल करवा सकते हैं सेम फंक्शन से। यहाँ पर सेकंड सेक्शन क्लास के अंदर हम कॉल करवाएंगे Footer Sidebar 2 को। थर्ड सेक्शन में हम कॉल करवाएंगे जो हमारी थर्ड साइड बार है जिसका नाम है Footer Sidebar 3। सो अगर हमारी सारी चीज़ ठीक से काम कर रही होंगी तो यहाँ पर रिफ़्रेश करने के बाद फुटर का Content चेंज हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फुटर का Content जो है वो चेंज हो गया है। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो जो फर्स्ट बॉक्स है उसके अंदर कुछ एक्स्ट्रा स्पेसिंग आ रही है। तो कभी-कभी क्या होता है, हम जब कॉपी पेस्ट करते हैं Content तो उसके साथ में कुछ एक्स्ट्रा HTML के टैग्स भी आ जाते हैं जो आपको यहाँ पर टेक्स्ट के अंदर दिख जाएंगे। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कुछ एक्स्ट्रा क्लासेस यहाँ पे आ चुकी हैं। तो हम इस सारे Content को रिमूव करके प्लेन Content में एक पैराग्राफ डालेंगे और उसको सेव करेंगे और फिर से इसको रिफ़्रेश करेंगे तो हम देख सकते हैं कि हमारा फुटर ऑलमोस्ट वैसा ही आ गया है जैसा कि हमारे HTML template में था। अब आप इन तीनों बॉक्सेस में किसी भी तरह का Content ऐड कर सकते हैं, वर्डप्रेस के पेजेस की लिस्ट दिखा सकते हैं, गैलरी ऐड कर सकते हैं, कैटेगरीज को ऐड कर सकते हैं या इवन कस्टम HTML भी ऐड कर सकते हैं। सो वर्डप्रेस का Homepage हमारा ऑलमोस्ट dynamic हो चुका है। हमने logo, navigation menu, main content और उसके बाद कुछ Featured boxes का Content dynamic करके देखा और उसके बाद हमने फुटर की Widgets जो है वो वर्डप्रेस में ऐड की। अगर हम चाहें तो इसके लिए भी कहीं ना कहीं सेटिंग बना सकते हैं। इसके लिए जो सबसे ज़्यादा यूज़फुल सेटिंग है, या तो कस्टमाइज़र में आप वर्डप्रेस के फंक्शन यूज़ करके एक सेटिंग ऐड कर सकते हैं, वहाँ से कॉपीराइट का Content मैनेज कर सकते हैं, या फिर आप थीम ऑप्शन फ्रेमवर्क का कोई प्लगइन यूज़ करके कुछ एक्स्ट्रा फील्ड बना सकते हैं एडमिन में और उसका Content यहाँ पर इको करके डिस्प्ले कर सकते हैं। तो अभी के लिए फुटर के कॉपीराइट मैसेज को हम सेम रखेंगे और हम ट्राई करके देखेंगे वर्डप्रेस का एक Internal पेज, यानी कि किस तरह से हम HTML के Internal पेज यानी कि About पेज को इंटीग्रेट कर सकते हैं वर्डप्रेस के साथ। सो, अगर हम चेक करें हमारे HTML template में तो हमारे पास ये About पेज अवेलेबल है जिसका design इस तरह से है। तो हम देखेंगे कि किस तरह से हमारे वर्डप्रेस के पेजेस का जो design है वो ऐसा ही हो सकता है। सो, हम जाएंगे वर्डप्रेस के एडमिन पैनल में और यहाँ पर क्रिएट करेंगे एक नया पेज जिसका नाम होगा About अस।
और इसके Content को हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। सिमिलरली जो Content हमारे पास HTML में अवेलेबल है, इस पेज को हम यहाँ पे पब्लिश करेंगे। अब अगर हम इस पेज को फ्रंट एंड पे चेक करके देखें तो इस पेज पे हम देख सकते हैं कि Content तो हमारे पास अवेलेबल है, लेकिन इसका जो design है वो हमारे HTML template से डिफरेंट है। सो यहाँ पे हम बात करेंगे WordPress theme hierarchy की। WordPress template hierarchy जो है वो ये डिसाइड करती है कि आपके जो पेजेस हैं वर्डप्रेस में उनका जो बेस है, उनका फाउंडेशन है वो किस टेम्पलेट फाइल में रहेगा। सो फॉर एन एग्जांपल यहाँ पे अगर हम देखें तो इस टेम्पलेट हायरार्की में हम देख सकते हैं कि इस तरह के कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं जिसमें बताया गया है कि अगर आप किसी कैटेगरी को विजिट करते हैं तो उसका जो बेस है, उसका जो कोड है वो कौन सी फाइल में वर्क करेगा। इसकी बेसिक नॉलेज इसलिए ज़रूरी है सो that कि हमें पता हो कि अगर हम यहाँ पर कोई पेज एडिट कर रहे हैं तो हमें कौन सी पीएचपी फाइल के अंदर उसका design जो है वो रेडी करना है, या फिर अगर हम कोई पोस्ट एडिट कर रहे हैं तो उसका जो design है वो कौन सी टेम्पलेट फाइल के अंदर होगा। सो, यहाँ पे हम एडिट कर रहे हैं पेजेस को, तो पेजेस के design की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमारे थीम फोल्डर के अंदर हमारे पास अवेलेबल होता है पेज डॉट पी एच पी। तो इस पेज डॉट पी एच पी से पूरा कंट्रोल होता है जो आप, आपका ये About पेज है। सो इसका अगर हम यहाँ पे फ्रंट एंड देखें और यहाँ पे पेज डॉट पी एच पी के पूरे कोड को एक बार के लिए हम अगर डिलीट कर दें और यहाँ पे रिफ्रेश करें तो आपको यहाँ पे कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि इस पेज का पूरा Content जो है वो मैनेज होता है पेज डॉट पी एच पी से। विच मीन्स कि आप जितने भी पेजेस क्रिएट करेंगे उनका जो बेस है, उनका जो design है वो मैनेज होगा इसी टेम्पलेट फाइल से। सो इन लूप्स के अंदर आप उस पेज के Content को डिस्प्ले करवा सकते हैं। वर्डप्रेस की जो डिफ़ॉल्ट थीम्स रहती हैं या फिर अंडरस्कोर की जो थीम रहती है वो इस पेज टेम्पलेट को डिवाइड कर देती है मल्टीपल फाइल्स में वंस अगेन। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो जो Internal Content है यहाँ पर कि उसका Title, Content, इस तरह के जो एलिमेंट्स हैं वो आपको मिलेंगे टेम्पलेट पार्ट्स फोल्डर के अंदर। तो यहाँ पे हम देखें तो हम जाएंगे टेम्पलेट पार्ट्स फोल्डर में और यहाँ पे अगर हम देखें तो हम देख सकते हैं Content हाइफन पेज के नाम से एक यहाँ पर पीएचपी फाइल अवेलेबल है। सो इस फाइल के अंदर से जो है पूरा का पूरा Content आ रहा है वहाँ पर। तो हम यहाँ पे देखें तो ये अगेन हमारे पास दी अंडरस्कोर Title के नाम से फंक्शन हमें यहाँ पे दिख रहा है, जिससे कि Title हम डिस्प्ले करवा सकते हैं उस पेज का। और यहाँ पर पोस्ट थंबनेल के नाम से एक फंक्शन है। सो इस फंक्शन के अंदर जाके हम अगर चेक करें तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर दी पोस्ट थंबनेल के नाम से फंक्शन यूज़ किया गया है, जो कि वर्डप्रेस का बिल्ट इन फंक्शन है, जो कि उस पेज की Featured Image को डिस्प्ले करवाता है। सो इस पेज पे आप देख सकते हो कि दी Title फंक्शन है, जो कि Title डिस्प्ले करवाने के लिए यूज़ किया जाता है। लूप के अंदर आप इन फंक्शंस को यूज़ कर सकते हो और यहाँ पर आपने दी Content से उस पेज का Content डिस्प्ले करवाया है। तो कोई भी पेज जब फ्रंट एंड पे कोई यूज़र ओपन करेगा तो उस पेज का Content सिर्फ इस एक फंक्शन से, बेस्ड ऑन कि कोई भी पेज यूज़र ने फ्रंट एंड पे ओपन किया है, चाहे वो About अस का पेज है, कॉन्टैक्ट अस का पेज है या कोई Internal पेज है, उस पेज का Content यहाँ पर यूजिंग दिस फंक्शन उसको विजिबल हो जाएगा। हम इस Content मैनेजमेंट को थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे। सो रेदर देन कि पेज में हम ये गेट टेम्पलेट पार्ट से एक अलग फाइल इंक्लूड करवाएं जहाँ पर कि हमारा Title एंड Content विजिबल होगा, हम इन फंक्शंस को डायरेक्टली कॉपी कर लेंगे हमारे पेज डॉट पी एच पी में। बट इससे पहले हमें क्या मेक श्योर करना है कि हमारा जो design पार्ट है क्या वो हमने HTML template से कॉपी कर लिया है। सो हम चलते हैं हमारे HTML pages में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो About डॉट एच टी एम एल के नाम से पेज अवेलेबल है। तो इस पेज को अगर हम चेक करें तो वंस अगेन यहाँ पर हेडर पार्ट है जो ऑलरेडी हमारे हेडर में इंक्लूडेड है। उसके बाद यहाँ पे हम देख सकते हैं कि Content पार्ट है और Content पार्ट के बाद फिर फुटर है जो हम ऑलरेडी इंक्लूड कर चुके हैं। तो इस पूरे Content की डिव को हम कॉपी करेंगे और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। वर्डप्रेस का कोड हम फिलहाल के लिए एज इट इज़ यहाँ पर नीचे रखते हैं। उसके ऊपर हमने यहाँ से लेके यहाँ तक HTML template से कोड कॉपी पेस्ट कर दिया है। सो, यहाँ पर HTML का पूरा Content कॉपी करने के बाद जब हम इसे dynamic बनाना चाहेंगे तो हम यूज़ करेंगे वर्डप्रेस के इन्हीं लूप्स का जो आपको इन टेम्पलेट फाइल्स में मिलते हैं। तो हम यहाँ पर अगर हम देखें तो ये PHP का लूप अवेलेबल है, इसको हम कॉपी या कट करेंगे। इसको हमने कॉपी कर लिया है, इस कोड को हम फिलहाल के लिए हटा देंगे। और यहाँ पर हमें ध्यान रखना है कि ये जो आउटर डिव टैग्स हैं इनको हम एज इट इज़ रखेंगे, क्योंकि चांसेस हैं कि इन पे ये जो I D is equal to content या क्लियर फिक्स लगा हुआ है इसकी वजह से जो HTML का design है वो बन रहा होगा। तो जो मिडल का Content है उसको हम डेफिनेटली डिलीट कर सकते हैं, जिसको हम डायनामिकली मैनेज करेंगे, जिसको हम डायनामिकली फैच करके लाएंगे वर्डप्रेस से। तो हम यहाँ पर अगर हम देखें तो एच वन को फ़िलहाल के लिए एज इट इज़ रखते हैं और नीचे का पूरा Content हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो पेज डॉट पी एच पी में हमने HTML template से ये पार्ट कवर कर लिया और बीच का जो Content पार्ट था वो हटा दिया है। Content पार्ट जो है वो आएगा वर्डप्रेस के फंक्शन से और वर्डप्रेस के फंक्शन जो है वो काम करेंगे लूप्स के अंदर। तो यहाँ पे हम लूप्स को पेस्ट कर देंगे और फॉर्मेट करने के बाद Title फंक्शन को कॉपी करेंगे और पेज डॉट पी एच पी में इस लूप के अंदर उसको यूज़ कर लेंगे। P H P bracket already open है, तो दोबारा से ओपन करने की ज़रूरत नहीं है। तो इस लूप के अंदर हमने दी Title टैग को यूज़ किया, विच मीन्स कि यहाँ पर जो Title हम HTML से लेकर आ रहे थे उसकी ज़रूरत अब नहीं रहेगी। Title हमने माइग्रेट कर दिया है वर्डप्रेस में, Title को हमने कन्वर्ट कर दिया है वर्डप्रेस में। Title के बाद हम डिस्प्ले करना चाहते हैं Content, तो यहाँ पे दी अंडरस्कोर Content के नाम से हमें फंक्शन मिलेगा। इस फंक्शन को कॉपी करके हम यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर Title के बाद।
और इसके बाद हम अगर देखें तो एक यूज़फुल फंक्शन हमारे पास अवेलेबल है पोस्ट थंबनेल के नाम से। ये फंक्शन आगे यूज़ करता है गेट पोस्ट थंबनेल, जो कि वर्डप्रेस का फंक्शन है, वर्डप्रेस की फीचर इमेज को कॉल करवाता है। तो इस फंक्शन को हम यूज़ करके यहाँ पर डिस्प्ले कर देंगे दी Content के बाद या दी Content से पहले। अब दी Content से पहले अगर हम इसको डिस्प्ले कर सकते हैं तो शायद से जो HTML का design है वो हम पूरा अचीव कर सकते हैं। तो इस design को अगर हम फिर से देखें तो हम देख सकते हैं कि हमें लूप के अंदर सबसे पहले Title डिस्प्ले करवाना है, फिर उसके बाद इमेज डिस्प्ले करवानी है। इस इमेज को हम डायरेक्ट एडिटर में भी ऐड कर सकते हैं और हम Featured Image के थ्रू भी डिस्प्ले करवा सकते हैं। अभी के लिए हमने Featured Image का फंक्शन हमें दिखा तो हमने उसको यूज़ कर लिया। और इसके बाद जो ये पूरा Content है, ये सारा का सारा content as it is WordPress editor से हम इजीली मैनेज कर सकते हैं। तो हम वापस से जाएंगे कोडिंग में। कोडिंग में हमने देखा कि लूप के अंदर हमने Title डिस्प्ले करवाया, उसके बाद थंबनेल डिस्प्ले करवाया, उसके बाद पूरा का पूरा Content डिस्प्ले करवा दिया है। तो इस टेम्पलेट फाइल की ज़रूरत हमें अब नहीं है, तो इसको हम डिलीट कर देंगे। इसके अलावा ये कुछ कमेंट का कोड है, इसको हम एज it is रख सकते हैं। इससे क्या होगा कि आप अगर अपने पेजेस में कमेंट इनेबल करना चाहते हैं तो वो इनेबल कर पाएंगे। तो इसको हम सेव करते हैं और यहाँ पर फ्रंट एंड पे जाके हमारे About अस के पेज को रिफ्रेश करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि Title एंड Content जो है वो यहाँ पर एज it is visible हो गया है, जैसा कि HTML template में है, which means कि हमारा जो internal page यानी कि About पेज है वो भी वर्डप्रेस में ऑलमोस्ट कन्वर्ट हो चुका है। जो एक चीज़ हमें दिख रही है यहाँ पे पेंडिंग वो है इमेज। इमेज के लिए हमने यहाँ पे यूज़ किया था पोस्ट थंबनेल, which means कि यहाँ पे अगर हम Featured Image ऐड कर दें तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम यहाँ पे इस इमेज को सेव करेंगे और यहाँ पर Featured Image में इस इमेज को अपलोड करके सेट Featured Image सेट कर देंगे। इस पेज को अपडेट करेंगे और फ्रंट एंड पे जाके जब हम इसको रिफ्रेश करेंगे तो हम देख सकते हैं कि हमारा जो internal page है वो ऑलमोस्ट वैसा ही दिख रहा है जैसा कि HTML page दिख रहा था। कभी-कभी यहाँ पे हमें HTML और वर्डप्रेस के design में कुछ माइनर डिफरेंस दिखते हैं, जिसका रीज़न ये हो सकता है कि जो वर्डप्रेस की डिफ़ॉल्ट CSS वहाँ पर रेंडर हो रही है वो किसी ना किसी HTML CSS को ओवरराइट कर रही होगी। तो हम अगर देखें तो ऑलमोस्ट हमारा internal page जो है वो वैसा ही दिख रहा है जैसा कि यहाँ पर HTML का पेज था। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि कुछ एक्स्ट्रा Content आ रहा है, जैसे कि Homepage पे भी आ रहा था। तो हमें पता है कि ये जो Content है ये sidebar dot P H P से आ रहा है और sidebar dot P H P जो है वो यहाँ पर गेट अंडरस्कोर साइड बार से लोड होती है। तो इस फंक्शन की ज़रूरत हमें नहीं है, इसको हम डिलीट करेंगे और यहाँ पर जब हम रिफ्रेश करेंगे तो हमें हम देख सकते हैं कि इस पूरे पेज का जो लुक एंड फील है वो ऑलमोस्ट ऐसे ही हमारे HTML page जैसा दिख रहा है। जैसे ही हमारा एक internal page dynamic हो जाता है तो हम जितने चाहे internal पेजेस क्रिएट कर सकते हैं। फॉर एन एग्जांपल यहाँ पर हम एक और नया पेज क्रिएट करेंगे जिसका नाम हम दे सकते हैं कॉन्टैक्ट। उसके बाद यहाँ पर हम कुछ पैटर्न का यूज़ करेंगे सो that कि क्विकली एक बेसिक design बनाया जा सके।
यहाँ पर हम इसको पब्लिश करेंगे और इस Content पेज को अगर हम व्यू पेज करके देखें तो हम देख सकते हैं कि जिस तरह का Content हमने वहाँ पर एडमिन में सेट किया है वैसा ही design आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो यानी कि अगर हम देखें तो अब जितने चाहे पेजेस हम क्रिएट कर सकते हैं इसी design के साथ में, और अगर हम चाहें तो इन पेजेस को इजीली मेन्यू में ऐड कर सकते हैं। तो वंस अगेन हम जाएंगे डैशबोर्ड में, अपीयरेंस के अंदर मेन्यू में, और यहाँ पर जो अभी-अभी हमने About और कॉन्टैक्ट अस का पेज क्रिएट किया है उनको हम ऐड कर देंगे। यहाँ पर हम सेम मेन्यू पे क्लिक करेंगे और फ्रंट एंड पे जाके अगर हम चेक करें तो हमारा मेन्यू अपडेट हो चुका है। जितने पेजेस हमने क्रिएट किए थे, for an example home page पे हमें होम दिख रहा है और कॉन्टैक्ट पेज पे हमें कॉन्टैक्ट का Content दिख रहा है और About अस पे हमें About का Content दिख रहा है। तो इस तरह से आप किसी भी HTML template को वर्डप्रेस में कन्वर्ट कर सकते हैं। अभी जो प्रोसेस हमने यूज़ की इसमें हमने किसी भी प्लगइन का यूज़ नहीं किया, बट अगर हम चाहें तो थीम ऑप्शंस के कुछ प्लगइन का यूज़ करके Homepage के सारे Content को एक ही सेक्शन से मैनेज करवा सकते हैं। और इसी तरह से काफ़ी सारे प्लगइन्स अवेलेबल हैं जो कि आपके अलग-अलग फीचर्स को dynamic कन्वर्ट करने में आपकी हेल्प करते हैं। फॉर एन एग्जांपल, समटाइम्स अगर हमारे HTML page में अगर कोई गैलरी या स्लाइडर रहता है तो हम वर्डप्रेस के गैलरी या स्लाइडर प्लगइन को यूज़ करके उसको dynamic बना सकते हैं। सो, इस Theme Integration में हमने देखा कि किस तरह से हम logo, navigation menu, middle content, some featured sections और फुटर को dynamic बना सकते हैं। सो WordPress theme integration में और भी काफ़ी सारे कंसेप्ट्स हैं जो यूज़ होते हैं, लेकिन वो डिपेंड करता है कि आपका HTML का Template कैसा है और कौन-कौन सी फीचर आप WordPress theme में यूज़ करना चाहते हैं। इस Theme Integration में हमने वर्डप्रेस की डॉक्यूमेंटेशन से कुछ फंक्शंस पिक किए हैं जिनके Links आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। वर्डप्रेस के कुछ एडवांस टॉपिक्स को अभी इस Theme Integration में हमने कवर नहीं किया है, जिसको हम एक नई सीरीज में बहुत जल्दी ही कवर करेंगे। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।